Advance school math and science में आपका welcome. The fish tale class 5 का mathematics chapter 1 part 01 episode 01 लेके आए हैं advance school math and science की ओर से। इसमें हम क्या-क्या पढ़ाएंगे थोड़ा सा इसके बारे में सीख लो। हम पार्ट 1 में फिश का पोयम सिखाएंगे, फिर कंपैरिजन करना सिखाएंगे, कंपैरिजन और प्रीफिक्स सिखाएंगे। पार्ट 2 में fisherman and their boats, part third में some big big number, crore, billion, trillion, वृंदा, पदम, समुद्र, Google, Googleplex, Indian system, international system and computer system. Part 4 में फिश मार्केट सिखाएंगे और पार्ट 5 में वुमेन मीन बैंक्स और फिश को ड्राइंग फैक्ट्री कैसे खोलते हैं इसके बारे में सिखाएंगे। आइए हम लोग प्रयास करते हैं फिश का पोएम कंपैरिजन एंड प्रीफिक्स कर करके। आइए पहला चैप्टर स्टार्ट होता है। सबसे पहले हाइकू के बारे में सीखना है। हाइकू मतलब 3 सेंटेंस वाला, 3 लाइन वाला आपका poem. Deep under the sea, see the lovely coloured fish, swing the peaceful. दूसरा आपको यहां पर है the lake calm smooth still, a fish jump and our return ripples shake the lake. जैसे कि तुमको मैंने हिंदी मीडियम में हम आपको कबीर के बारे में सुनाए थे, अब इसमें हम रहीम के बारे में सुनाएंगे। दीन शमन को लाखत है, दिन ही लखे न कोई, जो गरीब दिन ही लखे, दिन बंधु सब होई। गरीब आदमी अमीर आदमी को चाहता है, अमीर आदमी गरीब आदमी को नहीं चाहता है। अगर अमीर आदमी गरीब आदमी को चाहने लगे तो वह भगवान के समान है। अब यहां पर कह रहा है कि do you know any poem about fish? Yes, मैं भी सुनाऊंगा। When you think the fish, what shape come your mind? तुम्हारे माइंड में क्या आता है? और here some drawing made by children. आइए हम लोग इसकी जवाब देते हैं। तो मैंने कहा यस, यहां पर सुनो, 1 2 3 4 5, on से caught a fish alive, 6 7 8 9 10, then I let go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on the right. पहला आपको मैंने सुना दिया।
अब देखो तीन मछलियां रहती है ना, उसमें बड़ी मछलियां बोलती है मुझे भी कुछ करने दो, तो उस पर मैंने सुनाया, three little fish playing in pool, down in the water clear and cool, up comes big fish say I can play, but the three little fish swim swim away. ये when think fishes what the shape come to your mind, try to either square and triangle draw in the fish. जैसा कि देखो मैंने बताया, मन में मेरा ये सब आता और ये तुमको मछली बनाकर दिखाता। क्योंकि आपके सोल्यूशन हमने आपको पूरा NCERT का आपको डाल दिया हूं, आप बाद में इसको अच्छे से नोट कर सकते हैं। आप creators super thirty thirty dot com पर जा सकते हैं, Sardar Patel super thirty dot com पर जा सकते हैं, या यहां पर वीडियो को रोक करके भी आप लिख सकते हैं। NCERT का solution line by line advance school math and science के ओर से। Look at face design around the you one cloth painting on the mat, it is a main means mean जो है फेस मीनाक्षी मतलब वह गर्ल्स जिसकी आंख ऐसा हो। आइए हम लोग देखते हैं, यहां पर ये ड्रॉ कर दिया गया है। यहां पर तुम्हारे पास ये जो कंसेप्ट सिखाया गया है, यह बात को समझो कि ten to the power zero को यूनिट कहते हैं, टेन के पावर एक को डेका, फिर हेक्टो, किलो, टेन किलो। क्योंकि यहां पर तुम्हारे पास आएगा, यहां पर देखो एक मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर। देखो एरो इधर जाएगा तो प्लस होगा, एक दो दो यानी दस के पावर दो प्लस में। यही तुमसे पूछता है एक किलोमीटर बराबर कितना मीटर, तो देखो किलो यहां है, मीटर को एक दो तीन यानी टेन के पावर थ्री मीटर। यानी जब प्लस ए इधर जाएगा एरो तो तुम्हारा प्लस होगा, इधर आएगा तो माइनस होगा। यह बात तुमको सीखने की जरूरत है और आपको सिखाया गया है। अब यहां पर कुछ कुछ जो है बेस्ट यूनिट को जानना जरूरी है, जैसे मिली, यहां पर माइक्रो, यहां nano, pico, ten to the power minus fifteen को femto, ten to the power minus eighteen को अट्टो, यहां पर जेप्टो, एक्टो, इसी ढंग से ten to the power fifteen को यहां पेटो, ten to the power eighteen को एक्सा, ट्वेंटी वन को जेटा, यहां पर वाइटा। अब देखो यहां पर तुम्हारे पास बहुत बात हमको अभी करनी है। जैसे यहां पर देखो ये बिलियन है, ten to the power nine को बिलियन कहते हैं। यूपीएससी के इंटरव्यू में क्वेश्चन आया था कि बिलियन का सिंबल क्या है, लोग भी मार दिए, बाद में जो आया जी जीगा होता है। भाई बिलियन को जीगा कहा जाता है। यह बात तुमको सीखने की आवश्यकता है और आपको सिखा दिया गया है। आइए कुछ क्वेश्चन आता है। यह देखो वेल मछली है ना, इसकी वेट जो है सिक्सटीन हंड्रेड केजी है, लेंथ इसकी एटीन मीटर है। अब यहां पर तुम्हें क्वेश्चन करने की जरूरत है, तो वहां पर मैंने सिखाया था कि एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है, यानी यहां अठारह मीटर है तो अठारह सौ सेंटीमीटर हो जाएगा। और एक सेंटीमीटर का ही मछली है तो इससे कितना टाइम्स मल्टीप्लाई है, तो एटीन हंड्रेड टाइम्स मल्टीप्लाई है। अगला तुम्हारे पास कह रहा है where are different from the fish, well breath like air through the under nose. उसका देखो क्या क्या होता है, क्या अंतर है। जो जनरल फिश में होता है उसका नोज नहीं होता, इसका नोज होता है। और वह वाटर में, यानी वो सब चीज जो है, जैसे वेल मछली बच्चा देती है तो फिश अंडा देती है, और वेल मछली डेंजरस देखने में लगती है लेकिन मनुष्य को हार्मफुल नहीं पहुंचाती है। और एक वेल मछली जो है अठारह मीटर की लंबी है और उसकी वजन को, अब यहां पर तुम्हारे पास यह चेंज करके दिखाना है, ये वाला चीज देखो, ये बहुत ही अच्छा चीज है, इसको देख लो, दिमाग में फिट कर लेना है एकदम। देखो इसको गौर से, अभी मैंने इसी चीज को पढ़ाया, इसी को मैंने अपने से टाइप कर दिया यहां पर, इसलिए एक बार जरूर देख लो। एक बार मैं पढ़ देता हूं। Ten to the power zero को यूनिट कहते हैं, डेका कहते हैं, हेक्टो, किलो। ये दस के पावर चार है ना, तो ये दस के पावर चार को दस इंटू दस के पावर तीन, यानी टेन किलो, यही लिखा हुआ टेन किलो। यहां hundred kilo mega, ten mega, hundred mega, giga, ten giga, hundred giga, तेरह।
आगे बढ़ेगा यहाँ टेन टू द पावर फिफ्टीन होगा पेटा, एटीन होगा एक्सा, ट्वेंटी वन होगा जेटा, ट्वेंटी फोर होगा याटा। इसी ढंग से यहां पर सिखाया गया है। और देखो ये फिफ्टीन को अगर कहा जाए तो देखो यहां तेरह कहा गया, ये फिफ्टीन को क्या कहा जाएगा मिलियन डॉलर में? Quadrillion, quadrillion. Ten to the power eighteen को क्या कहा जाएगा? क्यूटेनियन। यहां पर इसको क्या कहा जाएगा? सेक्ट्रेलियन, सेप्टेलियन। और वही माइनस लग जाएगा तो टीएच लग जाएगा। ये करके आपको सिखाया गया है, ये आपको अच्छे ढंग से सीखना चाहिए। ये देखो कितनी सुंदर फिगर बना दिया है, इस सुंदर फिगर को आपको देखना है, दिमाग में फिट कर लेना है। आइए देखिए, about how many kilogram do you weigh? 12 children like the food that together is I weight. About the how many shark the weight. देखो मैंने दो बच्चे को लाया है, एक प्रज्ञा जी हैं, एक प्रकाश जी हैं। प्रज्ञा प्रकाश जी का देखिए यहां पर प्रज्ञा जी 25 केजी के हैं और ऐसा ऐसा 12 हुआ हुआ है तो ये टोटल 300 केजी हो गए। बहुत अच्छा। और प्रकाश जी 30 केजी का है तो 360 केजी का हो गया। यह बात मैंने कर दिया। और 16,000 से घटेंगे प्रज्ञा जी तो 300 यहां हट गए, 15,700। यहां पर 16,000 हो गए ना और 360 हट गए, जीरो यहां 40, यहां 6, 15,640। बात समझ में आ गया? देखिए यहां पर हमने प्रज्ञा जी को लाया, प्रकाश जी को लाया, आप जैसे या छोटे छोटे बालक को मैंने लाने का प्रयास किया। अब देखोगे दोनों के टेल में क्या है कि इसका सीधे सीधे होता है, इसका ऊपर दिखा होता है। ये अंतर समझ में आ गया होगा कि नहीं आया? तो अंतर समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। स्कूल फीस की जरूरत क्यों पड़ता है? अरे जब इकट्ठे में जाएगा ना कि अगर कोई बड़ा फीस देख के लगे कि अरे भाई हमसे तो बड़ा फीस है, इसलिए यह चीज को किया है। अब देखोगे कि कभी-कभी जो है ना सियार शेर का खाल ओढ़ लेता। अब देखो अकेले मछली जा रही है और खूब पानी पी लिया, खूब पानी पी लिया। अरे भाई पानी पी लेगा तो पेट उसका भर जाएगा, बड़ा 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 हो जाएगा पेट, बड़ी मछली दिखेगा डर से। अब यहां पर बहुत सारे चीज है यहां पर दिखाया गया है। देखिए ऑक्टोपस, काम, prawns, fish, cuttle fish, squid, silver format, crab, eel, sea, ये सब है तुम्हारे पास। अब देखो इससे तुमसे क्वेश्चन पूछा जाएगा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, यह बात को सीखो। कह रहा है कि Jency use the shape making the drawing the face you are the sum, ये वाला को ना करके देखो ये बना गया। यहां पर देखो आई हैव सीन प्रॉन्स, झींगा मछली को देखा है, केकड़ा को देखा है, रेड शेपर को देखा है, सिल्वर फॉर्मेट को भी देखा है, ऑक्टोपस को भी देखा है। ऐसे ईल भी बना दोगे तो ईल को भी देखा है। जो भी करना है यार कर ले आराम से। यह बात तुमको करने आ गया होगा, इसमें कोई तरह का तुम्हें की बात नहीं है। देखो इस चैप्टर में देखो तुमको क्या सिखाना चाह रहा है। एक तो कंपेयर करना सिखा दिया बड़ी मछली को छोटी मछली से। दूसरा क्या हुआ कि बड़ी मछली के वजन को आपका स्टूडेंट से कंपेयर करना सिखा दिया। अब तीसरा बात यहां पर प्रीफिक्स के बात की, किया है, जैसे आपका यहां पर मीटर है तो सेंटीमीटर, तो यानी यहां पर एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर। देखोगे कि पहले जो ज्योमेट्रिकल बॉक्स होता है उसमें रटवाता था, ऐसे रटवाता था दस मिलीमीटर बराबर एक सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर बराबर एक डेसीमीटर। रटने की जरूरत नहीं है, जो टेबल बना दिया काफी सुंदर है और उस टेबल से आप आराम से बना सकते हैं, इसमें कोई दुमत की बात नहीं है। अब देखो यहां पर तुम्हारे पास मछली की पोएम के बारे में, तो आप आपको इस तरह से पोएम आपको दिमाग में सेट करना पड़ेगा। और आपको देखो देखो बात मैं करता हूं यहां, देखो किसी भी दोहा जो हम लोग पढ़ते थे ना, उस दोहे के पीछे रहस्य होता। जैसे देखोगे कि घर में लोग पूजा करते हैं और पूजा कोई करते करते बातचीत करने लगते हैं, पढ़ाई करते हैं, बातचीत करने लगते हैं। अरे मन एकाग्र कर दिया तो कर दिया, अब आपके दुनिया में कोई चीज नहीं है, आपको परस पढ़ाई करना है। इस पर हमारे कबीर जी लिखते हैं, माला तो कर में फिरे, जीव फिरे मुख माही, मनुआ तो दहु दिशा फिरे, ये पूजा नहीं। माला हाथ में फिरता है, जीभ मुंह में फिरता है, जय श्री राम जय श्री राम, और मन दसों दिशा में फिरता है। क्या यह पूजा संभव है? आप जो पढ़ाई कर रहे हो स्टूडेंट, आपको पढ़ाई करना है, मन को एकाग्र कर देना है। जब इसमें पढ़ने लगोगे तो दुनिया का हर एक चीज आपको भूल जाना चाहिए और केवल पढ़ाई ही पढ़ाई आपको दिमाग में आना चाहिए। यह बात आपको क्लियर होना चाहिए। आइए हम लोग क्वेश्चन आंसर पर करते हैं। प्रकाश का वेट 32 केजी है और यहां पर 16 ये पूरा करना है। यहां 32 पांच बार में लगा, <laughs> यह जीरो जीरो बार में लगा, फिर ये जीरो उतरा जीरो बार में लगा। यह बात आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, क्योंकि देखो डिवाइड करने में प्रॉब्लम है मार्केट में। किसी से पूछो एट का टेबल आता है, हाँ, उसको डिवाइड करने दे दो, 56 और 64। अब वो क्या करेगा, आठ से छप्पन लगा दिया यहां पर, यार जीरो आ गया। अब छह उतारा, इससे छोटी हो गई ना तो जीरो बार में लगेगा। अब यहां छह उतरा तब अठी अठी चौसठ। ये डिवीजन सही है। मार्केट में लोग सिखा दे कैसे है, यहां ध्यान देना, ये छप्पन सिक्सटी फोर है, आठ से थे छप्पन, छह उतारा नहीं लगा तो जीरो बार में है, चौसठ उतार दिया, अठी अठी चौसठ। अरे डंडी मार दिया, डंडी मार दिया यार, ये जीरो बार में पहले लगेगा। जीरो टाइम्स का काफी इंपॉर्टेंस है। यहां पर अगली प्रश्न है, if the Pragya weight 1025 kg then how many girls his weight equal to the weight of the whale shark, तो 16 kg, 16,000 kg। यहां पर 25 छह बार में लगा डेढ़ सौ, यहां पच्चीस चौको सौ, छह जीरो बार में। अब इसको तुम चेक भी कर सकता है मल्टीप्लाई करके, तो यहाँ जीरो पंच चौको बीस, छह पच्चीस तीस और जीरो आठ बारह। बिल्कुल आपका सही जवाब है। One whale shark was long 18 meter 45 centimeter. एक मीटर में 18 सेंटीमीटर, सॉरी 100 सेंटीमीटर होता है। यहां 18 मीटर हो गया तो 1800 सेंटीमीटर हो गया। अब इस 1800 को 45 से डिवाइड करेगा, चार बार में लगेगा, यानी यहां जीरो फोर्टी। अगला, the symbol of hexa E, the symbol of peta capital P, the symbol of tera, the symbol of giga. ये जीगा के बारे में याद रखिएगा, बिलियन को कहा जाता है, बिलियन को। कहां पूछा था प्रश्न? यूपीएससी के इंटरव्यू में। 21 कैपिटल जेड, Symbol of ten to the power one deca, D A D A D A D A D A. इसका मिलाने की जरूरत। टेन के पावर थ्री को किलो कहते हैं, टेन के पावर फोर को टेन के कहते हैं, टेन के पावर माइनस फोर को हंड्रेड माइक्रो कहते हैं, माइनस सेवन को हंड्रेड नैनो कहते हैं। अब यहां पर तुम्हें मुझे डिस्कस करना पड़ेगा कि ten to the power minus four को हंड्रेड माइक्रो क्यों कहते हैं। देखो, एक माइक्रोमीटर बराबर ten to the power minus six होता है, यानी ten to the power minus four को हंड्रेड इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स लिखा जा सकता है, इसलिए इसको हम हंड्रेड माइक्रो कहते हैं। अब यहां पर ten to the power minus seven है ना, तो इसको हंड्रेड इंटू टेन के पावर माइनस नाइन, इसको नैनो कहते हैं, यानी यहां हंड्रेड हो गया। यह बात आपको अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। अब यहां पर टेन के पावर एट है, तो यहां पर टेन के पावर टू इंटू यहां पर टेन के पावर सिक्स, और इसको हंड्रेड कहते हैं, इसको मेगा कहते हैं। Thank you for watching Advanced School Math and Science.